नमस्ते, अभिवादन आपका InnocentInvestor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। उसके बाद बात करेंगे सोने की। सोने की बात इसलिए क्योंकि SOVEREIGN GOLD BOND की स्कीम चालू है, आप उसमें पैसा लगा सकते हो। क्या होते हैं फ़ायदे, आज पूरा का पूरा इन डेप्थ एनालिसिस आपको दूंगा, कितने बेहतरीन फ़ायदे हैं अगर आप गोल्ड बॉन्ड में पैसा लगाते हो, सब कुछ एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले रेट की बात करते हैं सोने की। अगर आप देखेंगे सोना जो है अभी रिसेंट टाइम में पचपन छप्पन सत्तावन हज़ार के आसपास गया था, वहाँ से गिरावट आई है, पचास हज़ार के नीचे भी गया था, लगभग सैंतालीस अड़तालीस हज़ार तक गिरा था। उसके बाद वहाँ से एक छोटा सा अपटिक आया है, पचास हज़ार के आसपास इस वक्त सोना ट्रेड कर रहा है और यही रेट डिसाइड हुआ है। अगर आप दस ग्राम सोना खरीदना चाहते हो SOVEREIGN GOLD BOND का, समझाएंगे सब कुछ, बने रहिएगा। आपको मिनिमम एक ग्राम सोना खरीदना होता है अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, यानी कि आपकी इन्वेस्टमेंट पाँच हज़ार रुपये होती है। अगर आप ऑनलाइन पेमेंट करके खरीदते हो अपने ब्रोकर वगैरह के साथ, ठीक है, तो आपको चार हज़ार नौ सौ पचास रुपये देना है। ये हर बार जब लॉन्च होता है SOVEREIGN GOLD BOND, उस वक्त प्राइस डिसाइड किया जाता है एवरेज करके, जो उस वक्त सोने का रेट चलता रहता है उससे। खैर, अब बात करते हैं फ़ायदे की। उससे पहले आप वीडियो लाइक कर लीजिए और हम चलते हैं कुछ सवाल जवाब पर, फिर आपको समझाएंगे कि फ़ायदा कौन-कौन सा है बड़ा। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर रिस्क क्या है। रिस्क सिर्फ कैपिटल लॉस का है। अगर आपको लगता है आज से पाँच दस पंद्रह बीस साल बाद सोने का रेट कम हो जाएगा तो आप इसमें पैसा मत लगाइए, क्योंकि यहाँ पर आपको एग्जैक्टली सोना मिल रहा है। समझ लीजिए आपको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में सोना मिलेगा, अब उसका दाम आगे घटेगा बढ़ेगा, उसका रिस्क आपको लेना पड़ेगा, सिर्फ यही यहाँ पर रिस्क है। बाकी आप जितना सोना खरीद लोगे, आरबीआई, भारत सरकार ये पूरी जिम्मेदारी लेते हैं कि आपको उतना सोना आपके डिजायर्ड टाइम पीरियड के बाद आपको दे दिया जाएगा। उस वक्त जो रेट चल रहा होगा वो रेट आपको सोने का दे दिया जाएगा, उसके बदले आप सोना खरीद लीजिए या जो भी आपको ट्रांजेक्शन करना है आप वो खरीद लीजिए, ठीक है। और जो सबसे बेहतरीन चीज़ है कि जब सोना बिकेगा तो उस वक्त का जो रेट चल रहा होगा वही रेट आपको मिलने वाला है। तो आज से अगर आप पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस साल बाद सोने का रेट बढ़ता हुआ देख रहे हो तो आपको SOVEREIGN GOLD BOND, जिसको कहते हैं SOVEREIGN GOLD BOND SGB, ये चीज़ आपको ज़रूर लेनी चाहिए। ये भी समझा देते हैं कि इसको आप, अ, मार्केट में ट्रेड भी कर सकते हो और अपने डीमैट में भी रख सकते हो। कहाँ पर आप इसको खरीद सकते हो, जो भी नेशनलाइज्ड बैंक्स हैं वहाँ जाकर चले जाकर चले जाइए, खरीद लीजिए, पोस्ट ऑफिसेस में या फिर स्टॉक एक्सचेंजेस पे जहाँ की हम स्पेशली बात करते हैं वहाँ पर। I hope आपको बातें समझ में आई होंगी। अब हम रियल कैलकुलेशन और रियल फ़ायदे पर आते हैं कि आपको फ़ायदा क्या होगा यहाँ पर, ठीक। जैसा कि आप देख रहे होगे सोने का रेट शॉर्ट टर्म में काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशन में है, अभी काफ़ी समय स्टेबल भी रहता है, लेकिन अगर आप लॉन्ग रन में सोने को देखोगे तो बिल्कुल स्टॉक मार्केट की तरह चलता है, प्राइस इसका ऊपर ही जाता है। आपको यकीन नहीं होगा आज से चालीस पचास साल पहले सोना हज़ार रुपये से भी नीचे, पाँच सौ रुपये से भी नीचे, सौ दो सौ रुपये के आसपास दस ग्राम मिलता था और आज उसका रेट देख लीजिए। खैर वो सब बहुत पुरानी बातें हैं। अभी रिसेंट टाइम में अगर आप देखेंगे दो हज़ार बीस में सोने के लिए बूम रन आया है और उसी का फ़ायदा उठा रहे हैं बहुत सारे लोग कि उनके पास जो पुराने सोने पड़े हुए हैं उनको वो बेच रहे हैं और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कमा रहे हैं। अब हम चलते हैं SOVEREIGN GOLD BOND में इन्वेस्ट करने के प्रॉफिट को जानते हैं और सारी की सारी बातें मैं आपसे बहुत अच्छे से कैलकुलेट करके समझाऊंगा आपको और बहुत ध्यान से बातों को समझिएगा। पहली चीज़, मैं एक रफ कैलकुलेशन कर रहा हूँ। मान लेता हूँ आपने एक लाख रुपये का सोना खरीदा, बहुत ध्यान से समझिएगा, आपने एक लाख रुपये का सोना खरीदा, ठीक है।
आपने एक लाख रुपए का सोना खरीदा आज की डेट में, आपको पचास रुपये प्रति ग्राम के हिसाब से डिस्काउंट मिल गया। आपकी जो इफेक्टिव कॉस्ट आई वो आई निन्यानवे हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक है। निन्यानवे हज़ार पाँच सौ रुपये में आपको क्या मिल गया, दस ग्राम के दो सोने, यानी कि आपको बीस ग्राम सोना मिल गया। याद रखिएगा इस चीज़ को, मैं आपको बहुत आगे अच्छी सी कैलकुलेशन देने वाला हूँ जो आपकी बहुत मदद करेगी डिसीजन लेने में कि आपको इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, ठीक। अभी याद रखिएगा भारत सरकार ने आपको ये पाँच सौ रुपये का डिस्काउंट यहाँ पर दिया हुआ है, तो ये डिस्काउंट आपको मिल चुका है, लेकिन आपकी जो रियल इन्वेस्टमेंट है वो एक लाख रुपए की है। अब एक लाख रुपए पे आपको भारत सरकार ढाई प्रतिशत ब्याज देगी हर साल, ठीक, हर साल देगी जब तक आप इन्वेस्टर हो। चलिए मान लेते हैं आप एट इंटू टू मतलब आठ साल और इसका गुणे दो, क्योंकि आप लंबे समय के लिए मैं बात करता हूँ तो पंद्रह सोलह साल की बात करता हूँ। और अगर आपके घर में कोई छोटा बच्चा है और आपको उसके लिए इन्वेस्ट करना है तो इससे बेटर कोई अपॉर्चुनिटी हो नहीं सकती, क्योंकि इससे सेफ इन्वेस्टमेंट मुझे कोई दिखाई नहीं देता जो इतने बेनिफिट्स के साथ आता है, ठीक। तो मैं ये मानता हूँ कि आप पंद्रह सोलह साल के लिए इन्वेस्टमेंट ये कर रहे हो, आपका बच्चा पाँच साल या दस साल का हो सकता है, हो सकता है उसकी शादी के लिए, या हो सकता है कि लॉन्ग रन में आपको सेफ इन्वेस्टमेंट करना है तो भी, ठीक। आप सोलह साल के लिए इन्वेस्टमेंट करते हो, ठीक। आप सोलह साल में जब आप ढाई से गुणा करोगे तो लगभग चालीस परसेंट, हाँ चालीस परसेंट एग्जैक्टली आएगा। तो चालीस परसेंट आपको सरकार इस पैसे पर वापस कर देगी आपका पैसा, यानी कि आपको चालीस हज़ार रुपये सरकार ने वापस दे दिया, ठीक। बहुत ध्यान से समझिएगा बात, चालीस हज़ार रुपये आपकी जेब में वापस आ गए। अभी ये पैसा क्या करना है मैं समझाऊंगा। जो आपकी सोने की इफेक्टिव कॉस्ट पड़ी वो क्या पड़ी, साठ हज़ार रुपये, ठीक। साठ हज़ार रुपये, इसमें से पाँच हज़ार रुपये आपको देने ही नहीं पड़े थे, सॉरी पाँच सौ रुपये आपको नहीं देने पड़े थे, उनसठ हज़ार पाँच सौ रुपये कॉस्ट पड़ी आपकी, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक, कॉस्ट पड़ी। और 16 साल बाद, आज से 16 साल बाद सोने का दाम क्या होगा हम आप अभी प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, लेकिन एक रफ आइडिया हम ले सकते हैं जो मेरे हिसाब से अनुमान है। जो सोना अभी 50 का है वो 1.5 लाख रुपीस का हो जाएगा, ये मेरी उम्मीद है। और ये मैं थोड़ा सा हो रहा है ना कि मैं बहुत हवा में उड़ाकर ये बात नहीं बता रहा हूँ, ये मुझे जहाँ तक उम्मीद है two point zero five, two point two five lakh के आसपास जा सकता है ये रेट, जो कि मैंने प्रीवियस कैलकुलेशन करके देखी हुई है। सारे के सारे ट्रेड साइकिल को मैंने जोड़ घटाकर ये गुणा भाग किया है। खैर ये चीज़ को हम बिल्कुल प्रिडिक्ट नहीं कर सकते क्या हो जाएगा। 2020 में जैसे कोरोना आ गया, सोने का दाम आसमान छूने लगा, तो ऐसे कुछ हो गया तो सोना कहीं भी पाँच लाख सात लाख भी जा सकता है, उसको अभी आप इग्नोर कीजिए। पचास हज़ार वाला मैं पहला केस सिनेरियो मानता हूँ डेढ़ लाख हो गया, या फिर मैं मान लेता हूँ पचास हज़ार वाला पचास हज़ार ही रह गया, आज से सोलह साल बाद भी सोना पचास हज़ार का ही रह गया, वर्स्ट से वर्स्ट से वर्स्ट सिचुएशन भी आप मान लीजिए, तो आपकी कॉस्ट कितनी पड़ी थी, उनसठ हज़ार पाँच सौ रुपये। आपको जो है, सॉरी, आपकी जो टोटल कॉस्ट पड़ी थी वो थी एक।
एक लाख रुपए का आपने माल खरीदा था उनसठ हज़ार पाँच सौ में। याद आ गई ये बात, क्योंकि आपको ये ब्याज वगैरह वापस मिल चुकी है, पाँच सौ रुपये का भी डिस्काउंट भी मिल रहा है। अब उनसठ पाँच सौ रुपये में आपको सामान मिल गया था। आप जब 16 साल बाद ये चीज़ पीछे मुड़कर देखोगे तब की कैलकुलेशन मैं बता रहा हूँ, और आपके वक्त, आपके पास इस वक्त भी एक लाख का सामान पड़ा है। अब सोना सस्ता तो होगा नहीं, इससे बुरी सिचुएशन कुछ हो नहीं सकती, दुनिया बर्बाद हो जाएगी अगर सोना सस्ता हो गया तो। अभी आप एक चीज़ सोचिए कि उनसठ हज़ार पाँच सौ रुपये में आपको एक लाख का सामान मिला था, ठीक, एक लाख का सामान आज से सोलह साल पहले मिला था और अभी उसका रेट मान लेता हूँ कि एक लाख ही है, ठीक है, एक लाख ही है, तो भी आपके पास रोने के लिए कोई कारण नहीं रहेगा, ठीक, आपका कोई नुकसान नुकसान नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि आपने सोने के रेट का जो रिस्क है उसको समझते हुए उस वक्त के हिसाब से इन्वेस्टमेंट किया था कि आज से सोलह साल बाद जो रेट रहेगा मैं उस रेट पे पैसा पा जाऊंगा और उसके बदले में सोना खरीद लूँगा, जिसको मैं कहीं और इन्वेस्ट कर सकता हूँ या बच्चों की शादी में, या फिर जो भी आपकी सोच हो आप उसके लिए जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हो उसके लिए कर लोगे। लेकिन ये हो गई वर्स्ट केस सिचुएशन। आपका जो सोना है उसका दाम बढ़ने वाला है, डेढ़ लाख मान लेते हैं, तो आपका सोना डेढ़ लाख रुपए का हो गया, ठीक, एक लाख वाला सोना सॉरी पचास हज़ार वाला सोना डेढ़ लाख का हो गया, यानी कि जो आपकी इन्वेस्टमेंट थी वो कितनी थी, एक लाख रुपए, और आपने यहाँ पर बीस ग्राम सोना लिया था। और यहाँ पर जब आपका दस ग्राम सोना डेढ़ लाख का है तो आपकी इन्वेस्टमेंट कितनी हो जाएगी, तीन लाख रुपए की, यानी कि आपका जो पैसा है सोलह साल में तीन गुना हो गया। आप देख सकते हैं एफडी के बराबर आपको यहाँ पर रिटर्न मिल रहा है। दूसरी चीज़, दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो आपको ये चालीस हज़ार रुपये वापस मिल रहे हैं, आपको इसका क्या करना है उसको वो भी मैं समझा देता हूँ। जो आपको चालीस हज़ार रुपये वापस मिले हैं वो आपको ढाई हज़ार करके हर साल मिलते रहेंगे, ढाई ढाई हज़ार सरकार आपको हर साल ये पैसा देती रहेगी, ठीक। जब आप एक लाख का इन्वेस्टमेंट कर लोगे सोने में तो अब ये ढाई हज़ार को अगर आप मंथली एसआईपी से इन्वेस्ट करो कहीं भी, मैं एफडी के आसपास का इंटरेस्ट रेट मानता हूँ, और ढाई हज़ार को आप मंथली कन्वर्ट कर दीजिए, टू हंड्रेड समथिंग रुपीज़ आएगा। और इसको जब आप कन्वर्ट करोगे और सोलह साल के लिए इन्वेस्ट करोगे आठ परसेंट का रिटर्न, और सोलह ईयर के लिए जब आप इन्वेस्ट करोगे एसआईपी मोड से दो सौ रुपये के आसपास आएगा ये, जब आप इसको कैलकुलेट करोगे दो सौ आठ दस रुपये, चलिए मान लेते हैं, इसको भी लिख ही लेते हैं, दो सौ आठ रुपये, ठीक है, दो सौ आठ रुपये आपने इन्वेस्ट किया आठ परसेंट के हिसाब से सोलह साल के लिए, तो लगभग लगभग आपको अस्सी हज़ार रुपये यहाँ पर मिल जाएंगे सोलह साल बाद, ठीक। ये पै, इसी पैसे से जो कि आपको सरकार आपके इन्वेस्टमेंट पे दे रही है। अगर यही रिटर्न आप डबल कर ले जाते हो सिक्सटीन परसेंट के आसपास, ठीक है, और आप सोलह साल के लिए ही इन्वेस्टर रहते हो तो लगभग लगभग एक लाख सत्तर हज़ार रुपये आपको मिलेंगे, ठीक है, एक लाख सत्तर हज़ार रुपये, ठीक। थोड़ा ये लाख के लिए एक लाइक कर देना। और अगर आप जो हम दो परसेंट पर मंथ की बात करते हैं, अगर आप उस पर इन्वेस्ट कर ले जाओगे सोलह साल के लिए, इस INVESTMENT की बात मैंने की हुई है, आप वीडियो जाकर देख लीजिएगा, तो आपका पैसा लगभग लगभग 3.5 लाख रुपीज़ हो जाएगा। ठीक, अब ध्यान से समझिएगा, आपने जो INVESTMENT किया उस INVESTMENT पे आपको कितने सारे बेनिफिट्स मिल रहे हैं। पहली चीज़, जब आप वो सोना यानी कि जब आप वो गोल्ड बॉन्ड बेचोगे उसके बदले में जो आपको पैसा मिलेगा उस पैसे पे कोई भी आपको कैपिटल गेन टैक्स नहीं लगेगा। सबसे बड़ा एडवांटेज ये। दूसरी चीज़, जो आपको ढाई परसेंट ब्याज मिल रही थी आपके एक लाख के INVESTMENT पे, उसको आपने इन्वेस्ट किया। अगर आपने एफडी में भी इन्वेस्ट किया तो आपको अस्सी हज़ार के आसपास की इनकम वहाँ से हो गई। ध्यान से समझते रहिएगा बात, अस्सी हज़ार की इनकम वहाँ से हो गई। और दूसरी चीज़, जो मैंने वर्स्ट के सिचुएशन की बात करी थी कि सोने का रेट वहीं का वहीं रह गया, तो आपको सरकार ने चालीस दिया, आपने उसको अस्सी बना दिया। ठीक है, सरकार ने आपको एक लाख पे चालीस हज़ार वापस किया, आपने चालीस हज़ार को अगले सोलह साल में अस्सी हज़ार बना दिया। ये आप, आप ही का तो पैसा है जो आपने एक लाख INVESTMENT किया था, उसी से तो, उसी से निकला है ना। अब ये अस्सी हज़ार ये प्लस जो उस वक्त सोने का रेट है, मैं पचास हज़ार मानूँ तो भी आपका फ़ायदा, साठ हज़ार मानूँ और बड़ा फ़ायदा, जो डेढ़ लाख माना तो सबसे बड़ा फ़ायदा। अब आप सोच कर देखिए कि हर जगह आपको सरकार एडवांटेज दे रही है। सरकार इससे बेटर स्कीम आपको कोई नहीं इस वक्त अवेलेबल है मेरे हिसाब से। सेफ INVESTMENT के लिए अगर आप सोने पे विश्वास करते हो और सेफ INVESTMENT करना चाहते हो तो इससे बेटर स्कीम कोई अवेलेबल नहीं है। अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आई तो Nifty India dot in at Gmail dot com पर आकर पूछेगा। मैंने आपको अपनी तरफ से आसान से आसान भाषा में समझाने की कोशिश करी। एक रिकैप आपको दे देता हूं जिससे कि आपके पास कोई कन्फ्यूजन ना बचे। फिर हम वीडियो को एंड करेंगे। I hope आपने वीडियो लाइक ज़रूर की होगी। अगर लाइक किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को नीचे लाइक वाली बटन दबाकर भी लाइक कर देना। ऐसे दिल से लाइक करने से थोड़ा सा ना दिखाई नहीं देता, हाँ थोड़ा थोड़ा दिखाई देता है लेकिन थोड़ा थोड़ा नहीं दिखाई देता। I hope आप समझ रहे होगे। चलिए एक रिकैप कर लेते हैं। आपने एक लाख रुपए लगाए किसमें, SOVEREIGN GOLD BOND में, छः जीरो होते हैं, ठीक। उसके बाद एक लाख रुपए पे आपको चालीस हज़ार सरकार ने वापस कर दिया, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। उस एक लाख के बदले आपको मिला बीस ग्राम सोना, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, बीस ग्राम सोना। अभी ये एक लाख रुपए आपने इन्वेस्ट किए थे, चालीस हज़ार आपको वापस मिल गए, याद रखिएगा। ये आपकी INVESTMENT थी, ये आपको, अ, एसेट था, आपको जो एसेट मिला, ठीक है, आपके पास ये चीज़ आई बीस ग्राम सोना। आज से सोलह साल बाद, जैसे मूवीज़ में दिखाते हैं ना, सोलह साल बाद क्या होगा, ये बीस ग्राम सोना बीस का बीस ही रह जाएगा, ध्यान रखिएगा, बीस ग्राम सोना बीस का बीस ही ग्राम रह जाएगा। अभी ये जो चालीस हज़ार है आप इसको कन्वर्ट करके कितना कर सकते हो, मैंने आपको तीन तरीके बताए हैं। आप अगर आप सेफ INVESTMENT पे रहते हो तब भी आप इसको अस्सी हज़ार कर लोगे, याद रखिएगा। अगर आप थोड़ा सा स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हो वन पॉइंट फाइव लाख कर लोगे, ठीक है। अगर आप दो परसेंट महीने का निकाल लेते हो इस चीज़ पे, जो आप स्टॉक मार्केट में स्विंग ट्रेड से निकल, निकालने की कोशिश हम लोग करते हैं, अगर आप वो ट्रेड कर लेते हो तो आप इससे लगभग थ्री पॉइंट फाइव लाख रुपये निकाल लोगे। मैं सिर्फ ये वाली चीज़ मान रहा हूँ क्योंकि आप सेफ INVESTOR हो, आप इस पे फोकस कीजिएगा। ये पैसा आप बिल्कुल सेफ तरीके से निकाल सकते हो। सुकन्या समृद्धि योजना या ढेर सारी योजनाएं हैं। अगर आपके पास लड़की गर्ल चाइल्ड है तो आप ये योजना ले सकते हो। बाकी आप पीएफ में भी INVESTMENT कर सकते हो, प्रोविडेंट फंड अकाउंट।
ये पीपीएफ वाला बहुत बेहतरीन वो भी इन्वेस्टमेंट है, कभी और समझाऊंगा। अब आप समझते चलिएगा बात को। आपके पास 16 साल बाद बीस, बीस का 20 ग्राम सोना है, 16 साल बाद अस्सी हज़ार रुपये आपके पास एक्स्ट्रा आ गए। आपने एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए थे, ध्यान दीजिएगा एक लाख इन्वेस्ट किए थे, आपको वापस मिल गया चालीस हज़ार, ठीक है। आपकी एग्जैक्टली जो इफेक्टिव इन्वेस्टमेंट आई वो साठ हज़ार आई थी, ठीक, साठ हज़ार आई थी, ध्यान दीजिएगा साठ हज़ार आई थी, और इसको आप प्रिसाइज अगर मानना चाहो उनसठ हज़ार पाँच सौ रुपये आई थी, क्योंकि सरकार ने आपको पाँच सौ रुपये की छूट दे दी थी, ठीक। सॉरी, यहाँ उनसठ हज़ार पाँच सौ में भी पाँच सौ रुपये और कम होंगे, क्योंकि सरकार आपको पचास रुपये हर ग्राम पे छूट दे रही है। तो आपकी जो एग्जैक्टली कॉस्टिंग आई थी पिछले जो पार्ट था वहाँ पर हम ये मिस कर गए, उनसठ हज़ार रुपये ही आपकी कॉस्टिंग आएगी साठ हज़ार के बदले। तो इस चीज़ को आप नोट करके रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। उनसठ हज़ार के बदले आपको वापस मिला कितना, अस्सी हज़ार आप अपने पैसे पे सोलह साल बाद कमा लोगे। उसके बाद आपके पास बीस ग्राम सोना है। अब इस बीस, बीस ग्राम सोने का दाम इस वक्त कितना है, सोलह साल बाद कितना रहेगा, आप ये डिसाइड कर सकते हो कि उस वक्त जैसे आज की डेट में दस ग्राम सोने का दाम पचास हज़ार है, ठीक, और उस वक्त चलिए मान लेते हैं कि मैं तीन गुना मान लेता हूँ जो मैंने माना था, डेढ़ लाख है, ये जो बीस ग्राम सोना हो जाएगा आपके पास तीन लाख हो जाएगा। यानी कि आप सेफ तरीके से अपने गोल्ड इन्वेस्टमेंट पे तीन लाख, तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये, three point eight lakh rupees convert कर लोगे बिल्कुल सेफ तरीके से। और ये कितने समय में होगा, सोलह साल में। अब भाई आप सोलह साल में जाओ तो आपका पैसा दुगने से थोड़ा ज़्यादा होगा, यहाँ तीन गुना क्या चार गुना के आसपास हो जा रहा है। मैंने ये जो कैलकुलेशन गोल्ड की ली है कि अगले सोलह साल में सोने का दाम दो से तीन गुना बढ़ सकता है, तो ऑफकोर्स सी बढ़ सकता है, ऑफकोर्स सी बात है बढ़ सकता है। ये हो गया एक ऐसा सिनारियो जहाँ पर हमने पॉजिटिविटी ज़्यादा रखी हुई है थोड़ी सी, लेकिन एक चीज़ ये भी ध्यान रखिएगा, हमने कोई रिस्क नहीं लिया है इस इन्वेस्टमेंट पे, ठीक। अब जैसा हमने प्रीवियस कैलकुलेशन देखा है गोल्ड का कि इसी हिसाब से दाम बढ़ता रहता है, अगर नहीं बढ़ता है, मान लेता हूँ कि पचास हज़ार वाला सोना एक लाख ही जाता है, तो भी आपको दो लाख रुपए यहाँ पर मिल जाएंगे, प्लस अस्सी हज़ार यहाँ, तो टू पॉइंट एट लाख रुपीज़ आपको मिल जाएगा। ध्यान दीजिएगा दो दशमलव आठ लाख रुपए आपको मिलेंगे, जो कि लगभग लगभग तीन गुना आपका पैसा कर रहा है सोलह साल में। कोई भी बैंक एफडी तीन साल में आपका, सॉरी सोलह साल में आपका पैसा तीन गुना नहीं कर रही है, ठीक। एक और चीज़ नोट रखिएगा, अगर आप एफडी करा, कराने जाते हो तो फिर एफडी में आपको जो कैपिटल गेन होता है उस पर टैक्स देना पड़ता है। यहाँ पर ये चीज़ इन्वेस्टमेंट जो है वो टैक्स फ्री है। दूसरी चीज़, अगर आप पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन में विश्वास रखते हो तो ये आपके लिए बहुत बेहतर इन्वेस्टमेंट साबित हो सकता है। और सबसे बड़ी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, आप इस बाज़ार में सबसे बड़े रिस्क से अपने आप को सुरक्षित कर रहे हो पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन करके, और वर्स्ट के सिचुएशन आप बिल्कुल उसके लिए तैयार हो, क्योंकि आप गोल्ड में निवेश कर रहे हो, कोई रिस्क नहीं लेना चाहते। ये, ये जो पैसा आपको मिल रहा था ये रिस्क के साथ मिल रहा था गोल्ड के इन्वेस्टमेंट पे, लेकिन इसको मैं इग्नोर भी कर दूं तो अस्सी हज़ार आप सेफ तरीके से कमा सकते हो। और उसके बाद ये सारे एडवांटेजेस हैं। तो आप बताइएगा आपको कैसी लगी ये वीडियो। काफ़ी मेहनत लगी आपको कैलकुलेशन करके समझाने में। I hope जितने भी लोग देखो, एजुकेशनल वीडियो लोगों को देखनी नहीं होती है, लोग आते हैं और उनको रातों रात करोड़पति बनना होता है। वो क्या बन के जाते हैं आपको पता है। मैं ये बात जाते जाते लगभग हर वीडियो में क्यों बोलता हूँ, क्योंकि आपको मैं ये चीज़ समझा देता हूँ कि 95% लोग यहाँ बाज़ार में आते हैं, लॉस करा कर जाते हैं। ये 95% लोग ऐसे नहीं हैं कि जिनको एजुकेशन से कोई मतलब नहीं। 75% तो ऐसे हैं जो सिर्फ करोड़पति बनने आते हैं, वो आते हैं जाते हैं आते हैं जाते हैं। जो यहाँ पर 20% और लोग हैं ना, वो चीज़ों को पढ़ते हैं, समझते तो हैं, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट जब करने जाएंगे तो वहाँ पर उनका रूल और रेगुलेशन फेल हो जाता है। फिर अपने दिमाग की सुनेंगे, इधर उधर का कारनामा दिखाएंगे, लटके झटके देखेंगे एक दो चार स्टॉक के, और वहीं पर जाकर लटके झटके अपने दिखाने लगेंगे। फिर जब वो नुकसान देगा तो आगे बढ़कर कहेंगे कि ये बाज़ार यहाँ जुआ लगता है। मैंने आपको चीज़ें समझाई, ये फाइनेंशियल लिटरेसी को आप आगे बढ़ावा दीजिए। आपके आसपास पड़ोस में, दोस्ती में, नात रिश्तेदार, जहाँ भी आपको समझ में आए कि ये स्कीम समझने वाले लोग हैं, उनको ये बात समझाइएगा। गवर्न सरकार के द्वारा ये स्कीम बिल्कुल सेफ तरीके से चलाई जाती है। आप सबको कई बार साल भर में मौके दिए जाते हैं। एक तारीख आज साल का पहला दिन है और आज आखिरी दिन है आप INVESTMENT करने के लिए SOVEREIGN GOLD BOND में जो आई है लेटेस्ट अपडेट, इसके लिए ये आगे भी स्कीम्स आती रहेंगी, आप इसमें INVESTMENT कर सकते हो। अगर कोई सवाल सुझाव हो या कोई चीज़ नहीं समझ में आई हो तो nifty India dot in at Gmail dot com पर जाकर ईमेल आईडी अच्छे से लिख कर भेजिएगा, जिससे कि आपको रिप्लाई मिले। अगर आप सिर्फ हवा हवाई सवाल पूछोगे तो ज़्यादा चांसेस, चांसेस हैं कि आपको रिप्लाई नहीं मिलेगा। थोड़ा सा लोगों से आगे बढ़िए। एजुकेशनल वीडियो वैसे भी लोग देखना नहीं चाहते, लोगों को पसंद नहीं आती हैं, तो आपसे लाइक की उम्मीदें हैं, आप करोगे मुझे अच्छा लगेगा। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से किसी अच्छी वाली वीडियोज़ में। तब तक के लिए हंसते खेलते रहिए यार। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।